सत्रह सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर तक देश भर में सेवा पखवाड़ा मनाया जा रहा है। इस पखवाड़े के तहत स्वच्छता ही सेवा अभियान भी चलाया जा रहा है। अभियान के तहत नेहरू युवा केंद्र प्रदेश में स्वच्छता अभियान चला रहा है, जिसके तहत आज सोलन शहर के विभिन्न स्थानों पर सफाई अभियान केंद्र के स्वयंसेवियों द्वारा कार्यक्रम आयोजित किया गया। 80 के करीब स्वयंसेवियों ने इस अभियान में भाग लेकर सफाई की और प्लास्टिक एकत्र किया। इस दौरान नेहरू युवा केंद्र सम्मेलन व खेल मंत्रालय भारत सरकार की राज्य समन्वयक ईरा प्रभात ने स्वयंसेवकों को स्वच्छता की शपथ दिलाई। ईरा प्रभात ने बताया कि प्रदेश में नेहरू युवा केंद्र द्वारा स्वच्छता ही सेवा अभियान के तहत अभियान चलाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इस अभियान के तहत केंद्रों ने प्रदेश में 40 टन प्लास्टिक को साफ करने का लक्ष्य रखा है।
माई भारत के अंतर्गत पूरे देश भर में और स्पेशली हिमाचल में 17 तारीख से लेकर के 2 अक्टूबर तक से, सेवा ही स्वच्छता है। इस माध्यम से हम लोगों को अवेयर कर रहे हैं कि जितना हमारे आसपास प्लास्टिक एकत्रित हो गया है, हम सभी वॉलंटियर्स मिल करके जहाँ जहाँ प्लास्टिक है उसको एकत्रित करें और डिस्पोज ऑफ करें। हमने पूरे हिमाचल का लक्ष्य 40 टन रखा हुआ है, जहाँ पर हमारे हर डिस्ट्रिक्ट, हर ब्लॉक में हमारे वॉलंटियर्स इकट्ठे होकर के जहाँ जहाँ प्लास्टिक, फोकस हमारा स्पेशली प्लास्टिक के ऊपर रहेगा, बाकी जो स्वच्छता है वो भी साथ साथ रहेगी और प्लास्टिक एकत्रित करें। और मोटिव है कि हम अपने देश को, अपने प्रदेश को कैसे स्वच्छ रख सकते हैं।
वहीं नेहरू युवा केंद्र के स्वयंसेवियों ने भी इस अभियान को लेकर खासा उत्साह दिखाया है। स्वयंसेवियों ने बताया कि इस अभियान के तहत उन्होंने सफाई कर कूड़ा एकत्र करने के साथ ही प्लास्टिक भी एकत्र किया। उन्होंने कहा कि इस अभियान के तहत वह लोगों को भी स्वच्छता के बारे जागरूक कर रहे हैं।
आज ज्वार पार की कूड़ा कचरा तथा प्लास्टिक को उठाने में हमारा सभी ग्रुप सहयोग कर रहा है। इसके तहत हम सभी मतलब लोगों को ये संदेश देना चाहेंगे कि स्वच्छता ही स्वास्थ्य का सबसे बड़ा धन है और हम हर जगह साफ सफाई करके अपने शहर तथा अपने जो आसपास के एरिए को, इलाके को स्वच्छ बनाने के लिए पूरी कोशिश करेंगे।
हमने आज सफाई की, सफाई अभियान शुरू किया। हमने जौहर पार्क से नेहरू केंद्र तक सफाई का अभियान शुरू करा है। इसमें हमें जो मेन मोटिव है वो है हमें प्लास्टिक उठाना है और अपने भारत को स्वच्छ बनाना है।